AI MIM प्रमुख अजदुदिन OAC ने UP में पलवी पटेल के साथ मिलकर तीसरे मोर्ची की गठन का एलान किया है लेकिन मोर्चा बनने के दो दिन बाद ही ये चौकाने वाला दावा किया जा रहा है कि थर्ड फ्रंट के गठन के बावजूद उनकी पार्टी UP में किसी सीट पर चुनाव नहीं लड़ेगी OAC की पार्टी की प्रवक्ता मोहमद फरहान का दावा है कि OAC ने पार्टी नेताओं को चुनाव लड़ने से मना करते हुए उनसे पलवी पटेल और दूसरे सहोगी दलों के लिए प्रचार करने और वोट मांगने के लिए कहा है प्रवक्ता मुहम्मद फरहन का दावा है कि OEC ने ये फैसला कॉंग्रिस सांसद राखुल गांधी और तिलंगाना के सीम रिवन्त रेडी के दवाव में लिया है दावा ये भी किया जा रहा है कि OEC हैदराबाद में अपनी लोकसबा की सीट को बचाने और तिलंगाना में किसी तरह की जांच से बचने के लिए यूपी समेत ज्यादतर हिसों में चुनाव नहीं लड़ेंगे वे मुसलिम वोटों का बटवारा करा कर इंडिया गटबंधन को नुकसान नहीं पहुचाएंगे बलकि ऐसे कदम उठाएंगे जिन से बीजेपी को नुकसान और कॉंग्रेस और विबक्ष्री पार्टियों को फायदा हो महमद फरहान ने इन संसनिके जारोपो और दावो के साथ ही ओवैसी की पार्टी की सदसिता और प्रवक्तापद छोडने का एलान कर दिया है उनका कहना है कि उतर प्रदेश में तीसरे मोर्चे के गठन के एलान के कुछ घंटों बाद ही ओवैसी ने टिकेट के दाविदारों को सहयोगी दलों के प्रचार में जुट जाने को कहा प्रवक्ता मुहमद फरहन का कहना है कि ओवैसी ने कॉंग्रिस पार्टी के दबाव में चुनावनाही लडने का फैसला लेकर मुस्लिम सबुदाय के लोगों के साथ धोके भाजी की है उनके मताबिक यूपी का जो मुसल्मान अखिलेश यादव मायवती और कॉंग्रिस पार्टी के नीतियों से नाखुश था और अस्दो देन ओवैसी को अपने नेता और मुस्तकबिल यानि भविश्य की रूप में देखता था उसके साथ धोके बाजी की गई है ओवैसी अपने तीसरे मोर्शे के जरीये पटेर और बिंद वोटों में बटवारा कराकर बीजेपी को नुकसान पहुचाएंगे और अपने पार्टी को चुनाव नहीं लड़ाकर मुसलिम वोटों का बिखराव होने से रोकेंगे प्रवक्ता मुहमद फरहान का कहना है कि ओवैसी पर अब तक बीजेपी की बीटीम होने का ठपा लगता था लेकिन इस चुनाव में वो कॉंग्रुस पार्टी और अखिलेश यादव की बीटीम के तोर पर काम कर रहे हैं वो भी हैदरावाद की अपनी परंपरागत सीट बचाने और तेलंगाना में सरकार की किसी भी जाद से बचने के लिए दावा किया जा रहा है कि ओवैसी यूपी में किसी भी सीट पर शुनाव नहीं लड़ेंगे और अगर लड़ते भी हैं तो दो चार सीटों पर सिर्फ दिखावे के लिए डबी प्रतियाशी उतारेंगे आरुब लगाए जा रहा है कि ओवैसी ने अपने स्वार्थ के खातिर मुसल्मानों के वोटों और जज़बादों की सौदे बाजी कर ली है मुहमद फरहान का कहना है कि वे ऐसी सौदागर और धोखेबास नेता के साथ नहीं रहेंगे उन्होंने ना सिर्फ प्रवक्तापद बलकि पार्टी की प्राथमिक सदस्तात से भी स्तीफा देने का एलान किया है परहान ने दावा किया है कि ओवैसी के इस फैसले से यूपी में पार्टी के तमाम नेता हैरान और निराश है और तमाम में दूसरे प्तादी कारी भी जल्द ही पार्टी छोड़ने का एलान करेंगे